हमारे देश की जनता जिसका पैसा सरकारी बैंक्स, भारतीय जीवन बीमा निगम में लगा हुआ है, वो पैसा सुरक्षित है या नहीं? जवाब विपक्ष सीधे सरकार से चाहता है। संसद में सिर्फ हंगामा हो रहा है, सड़क पर सिर्फ प्रदर्शन हो रहा है, तब aaj tak ने बड़ी जिम्मेदारी निभाते हुए हर जरूरी सवाल आज केंद्रीय मंत्रियों से पूछा है।
रेगुलेटर्स प्रोएक्टिव होना है कि नहीं होना है, वो भी एक प्रश्न मेरे मन में है, क्योंकि कॉन्फिडेंस मार्केट में बरकरार रहना है तो प्रोएक्टिव रहने में बरकरार रहेंगे या नहीं, वो भी एक प्रश्न है। अगर मान लीजिए एक, इस विषय में नहीं बोल रही हूं, मान लीजिए एक रेगुलेटर बार बार बोलते हैं, oh my God, there is a risk in this company, that is that company is being investigated, this company is being openly बोलते रह रहा है, वो मार्केट के लिए अच्छा है कि नहीं है? मैं प्रश्न पूछ रही हूं, मेरा कुछ राय नहीं है इसमें। और दूसरा, अगर वो इन्वेस्टिगेट ही कर रहे हैं, खुलेआम कंक्लूजन के पहले ही बोलना अच्छा है, बाद में बोलना अच्छा है, ये सब भी उनके मन में रह, रहता है, वो उनके अप्रोप्रिएट डिसीजन भी लेते हैं। Both LIC and SBI have given their statements publicly and in great detail. The heads themselves came out and spoke about it. So there's nothing that I can materially add to that. I don't think it is right for me even to think that I should have gone in every two weeks to say, no, no, you will choose this company, you will not choose that company. No. They are taking their conscious, board-driven professional call. And if they come out to speak about it,
देखिए, आरोप के लिए कोई आधार होना चाहिए। राफेल में भी यही पाया गया, एकदम बिना किसी आधार के आरोप लगाए गए, ना जनता ने उस पर विश्वास किया, ना कोर्टों ने उस पर विश्वास किया। ये एक तरीके से जो फ्रस्ट्रेशन है, विपक्ष अपने आप को निहत्था महसूस कर रहा है कि नौ साल हो गए कुछ कर नहीं पाए, कुछ हमारे खिलाफ वो सिद्ध नहीं कर पाए, तो हर छोटे इधर उधर की बात को वो हमारे ऊपर डालने की कोशिश करते हैं। परंतु अभी तक सरकार ने कोई गलत काम किया हो ऐसा तो कोई आरोप इस आज के दिन में नहीं लग रहा है। एक प्रकार से मैं अगर आपको पूछूं तो एक कॉन्ट्रैक्ट कोई बता दे, एक कोई लाभ कोई बता दे जो इस सरकार ने किसी को बिना ड्यू प्रोसेस के, बिना एक बड़े पारदर्शी सिस्टम के कुछ भी अलॉट किया हो किसी को। तो ये एक सरकार है जिसने सिस्टमैटिकली करप्शन को निपटाने के लिए, खत्म करने के लिए काम किया है।
वो कह रहे हैं कि ये सरकार और उसकी तमाम एजेंसियां हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद अदानी इंडस्ट्रीज को बचाने में जुट गई और इसी वजह से विपक्ष।
तो सबसे पहले उनको अशोक गहलोत जी पे कड़ी एक कार्रवाई करनी चाहिए।
बिल्कुल, अगर दम है तो गहलोत साहब पे कार्रवाई करे, क्योंकि साठ हजार करोड़ का हैंडशेक कांग्रेस की राजस्थान की सरकार ने किया है। बहत्तर हजार करोड़ का लोन यूपीए में, जिसकी मुखिया सोनिया जी थी, उन्होंने दिया।
वो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद अब विपक्ष की कार्यवाही।
मैं वही तो कह रही हूं, मैं आपसे बार बार दोबारा यही कहने वाली हूँ, दोहराने वाली हूँ। एलआईसी की बात पे आपको नहीं जाना, मत जाइए। एसबीआई की बात पे नहीं जाना, मत जाइए। आरबीआई की बात पे मत जाना, क्योंकि आपको लगेगा ये सरकारी तंत्र का हिस्सा है, इसलिए सरकार की आवाज। फिच ने बोला है, मूडीज ने बोला है, ये इंटरनेशनली क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज है, इनका किसी सरकार से कोई सरोकार नहीं है। लेकिन वो खानदान चाहता है कि हिंदुस्तान की आवाम हमेशा भयभीत रहे, लेकिन उनको जवाब तो देना पड़ेगा। अगर वो इतने अछूते थे तो गहलोत जी काहे गले लगा रहे हैं?
लेकिन बीते दिनों हमने देखा है, चाहे वो बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री हो, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट हो, विदेशी, इससे पहले पेगासस, विदेशी रिपोर्ट्स को लेकर इस देश में संसद की कार्यवाही।
हिंदुस्तान पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी बनी, तब तक ये सब हुआ था क्या? India is now the fifth largest economy in the world. ये सिर्फ मोदी की इकोनॉमी नहीं है, ये सब हिंदुस्तानी जो बैठे हैं हम सबकी है।
मुझे लगता है कि इस विषय से सरकार को जोड़ना अपने आप में अप्रासंगिक है, कोई आवश्यकता नहीं है। भारत की जितनी भी फाइनेंस मिनिस्टर ने भी इस बात के लिए कहा है, आरबीआई ने भी इस बात को कहा है कि भारत की जितनी भी रेगुलेटर्स हैं वो रेगुलेटर सब सक्षम हैं, सारे रेगुलेटर्स चौकस भी हैं, चौकन्ने भी हैं, सारे regulators fully equipped with the tools भी हैं। इसलिए मुझे लगता है कि इस विषय को अननेसेसरी जोड़ करके और भारत की छवि को विश्व भर में खराब करने का जिस तरह का प्रयास किया जा रहा है, मुझे लगता है कि उससे देश को कुछ भी हासिल होने वाला नहीं।
सरकार चर्चा से भाग रही है, विपक्ष का ये आरोप है।
इससे भी ज्यादा शायद हास्यास्पद कुछ नहीं हो सकता कि सरकार चर्चा से भाग रही है। लोकसभा में, राज्यसभा में चर्चा के अलग-अलग प्रावधान हैं। उस प्रावधान के अनुरूप मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि उसमें चर्चा कितने लोगों ने मांगी है। उसमें चर्चा मांगे है, बीएस जो है, बी बिजनेस एडवाइजरी कमेटी उस पर डिस्कस करे, उस पर निर्णय करे, क्योंकि बिजनेस एडवाइजरी कमेटी तो सरकार की नहीं होती, वो तो सामूहिक होती है। उस पर डिस्कस करे, अगर अलाउ करे तो निश्चित रूप से चर्चा अगर है तो अगर बीएससी में डिसाइड होगा तो होना चाहिए।
एक वो मुद्दा जो अदानी का है, जिस पर सरकार पूरी तरह से घिरी हुई है, दम है ना उनकी बातों में, तभी तो मामला इतना रेजोनेट कर रहा है।
नहीं, मैं तो आज Parliament ही नहीं गया, आपने कार्यक्रम के लिए बुलाया, इधर आ गया, इसलिए क्या हुआ मुझे पता नहीं है, पर मुद्दे तो चलते रहते हैं, पर मैं उसके बारे में तो मुझे ऑथेंटिकली कोई पता भी नहीं है। पर एक बात जरूर है कि आज लोगों में जो फीलिंग है, मीडिया को क्या लगता है और विपक्ष को क्या लगता है, ये अलग-अलग बात है। विपक्ष का काम ही होता है कि कितना भी अच्छा होने के बाद वो बोलते ही है कि ऐसा क्यों हुआ, वैसा क्यों हुआ। वो चेयर ही ऐसी होती है कि वहाँ जाकर जो भी बैठता है वो वैसी बात करता है। पर एक बात जरूर है कि आम आदमी को क्या लगता है, अभी मैं आपको बताता हूं कि मैं जहां जहां जाता हूं, अभी मैं आज हवाई जहाज से अभी आया तो इतने लोग मेरे पास पीछे पड़ पड़ के फोटो निकाल रहे थे, वो मेरा तो फोटो नहीं निकाल, मैं कोई फिल्म एक्टर नहीं हूं। वो सबको मन में खुशी है, मेरे गांव का रोड कितना अच्छा बना।
माननीय वित्त मंत्री जी ने इस विषय पे एकदम स्पष्ट अपना बयान दे दिया है और जो प्रक्रिया हमारे रेगुलेटर्स को करनी है, यानी कि जो जांच करनी है, वो Securities and Exchange Board of India भी कर रहे हैं, करेंगे, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कर रहे हैं और करेंगे। तो इसलिए जो भी रेगुलेटर्स को जो इसमें प्रक्रिया जो उनकी होनी चाहिए वो है और काम चल रहा है। माननीय वित्त मंत्री जी ने भी और वित्त मंत्रालय ने भी ये स्पष्ट किया है कि जो सरकार की तरफ से जो सरकार की तरफ से चिंता होनी चाहिए कि कोई सिस्टेमिक रिस्क है कि नहीं, यानी कि अर्थव्यवस्था में इसमें कोई अस्थिरता आ सकती है कि नहीं आ सकती है, इस पे माननीय वित्त मंत्री जी ने, वित्त मंत्रालय ने और दोनों रेगुलेटर्स सेबी और आरबीआई ने पूरी तरीके से विचार विमर्श किया है और कोई सिस्टेमिक रिस्क, अर्थव्यवस्था को कोई रिस्क इसमें अभी नहीं नजर आ रहा है। आगे जो रेगुलेटर्स को काम करना है वो रेगुलेटर्स अपना काम जरूर करेंगे। जहां तक शेयर भाव का जो मामला आता है वो तो आपको मालूम ही है कि उस शेयर बाजार में जो निवेशक हैं और जो खरीदार हैं वो आपस में मिलजुल कर इसको तय करते हैं। वो शेयर बाजार में होता है, उसमें ना रेगुलेटर ना उसमें कोई सरकार की कोई भूमिका है।